Welcome to online and offline Gyan channel. My name is Gaurav. दोस्तों, आप जानते हैं कि मैं जितनी भी जॉब के अपडेट्स लेकर आता हूं आपकी रिक्वेस्ट पर ही लेकर आता हूं। ये जॉब के अपडेट भी मैं आपकी रिक्वेस्ट पर ही लेकर आया हूं, क्योंकि मेरे यूपी के जो सब्सक्राइबर्स हैं मेरे से रिक्वेस्ट कर रहे थे कि सर यहाँ की भी कोई टेंथ लेवल की जॉब आए तो प्लीज़ उस पर वीडियो जरूर बनाना। सो, मैंने उनसे बोला था कि जैसी कोई अपडेट आएगी उस पर आपके लिए मैं वीडियो जरूर बनाऊंगा। अगर आप हमारे चैनल से अभी न्यूली जुड़े हैं तो आप अपनी क्वालिफिकेशन और अपना स्टेट कमेंट बॉक्स में मेंशन करके रखें। जैसी कोई अपडेट आएगी उस पर हम आपके लिए जरूर वीडियो बनाएंगे। तो इसमें बात करते हैं पोस्ट नेम की, तो Gramin Dak Sevak की यह पोस्ट है, उत्तर प्रदेश पोस्टल सर्कल। डिटेल्स की ओर बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे जो लाल कलर का बटन है इस तरीके का, इस पर क्लिक करके आप सब्सक्राइब कर सकते हो और बेल आइकन पर क्लिक करके आप सारे लेटेस्ट नोटिफिकेशन पा सकते हैं। सो बढ़ते हैं आगे, इंपॉर्टेंट डेट की बात करेंगे तो उनतीस ग्यारह दो हज़ार सत्रह तक आप इसका फॉर्म फिल कर सकते हैं। जॉब की जो लोकेशन है आपकी उत्तर प्रदेश रहेगी। अब ऐसा नहीं कि अब अगर आप अदर स्टेट से फॉर्म फिल करना चाहते हैं तो नहीं भर सकते, आप इसका फॉर्म फिल कर सकते हैं, लेकिन एक कंडीशन है, आपकी जो फी पेमेंट होगी वो उत्तर प्रदेश के पोस्ट ऑफिस से ही होगी, क्योंकि इन्होंने ऐसा नहीं बोला कि आपको यहाँ का रेजिडेंट होना है, क्योंकि अदर स्टेट के लोग भी फॉर्म फॉर्म फिल कर सकते हैं, इसलिए इन्होंने ऐसा नहीं लिखा। तो मैंने एक बहुत ही इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन के नाम से, वो आप देख लेना ताकि आपके सारे डाउट दूर हो जाए कि कैसे फ़ी पे करनी है और कैसे कैसे अप्लाई करना है, फॉर्म कैसे फिल करना है, ये तो मैं आपको वीडियो में एंड में बता ही दूंगा। तो फीस स्ट्रक्चर की बात करें तो अनरिजर्व और ओ बी सी के लिए सौ रुपये फीस है, S C S T physically handicap women के लिए कोई फ़ी नहीं है। तो मैं वुमेन को तो ज़रूर सजेस्ट करूंगा कि वो फॉर्म भरना ना भूलें। इसका एज लिमिट की बात करें तो अट्ठारह से चालीस साल एज रखी है, बहुत अच्छी एज रखी है, क्योंकि इस कैटेगरी के जो लोग हैं जॉब के लिए बहुत परेशान है। एज लिमिट की डिटेल मैंने आपको बता दी। रिलैक्सेशन की बात करते हैं तो एस सी एस टी के लिए पाँच साल का, ओ बी सी के लिए तीन साल का, फिजिकली हैंडीकैप के लिए दस साल का एज रिलैक्सेशन है। उसके बाद वैकेंसी डिटेल्स में पोस्ट नेम मैंने आपको ऑलरेडी बता ही दिया था। नंबर ऑफ पोस्ट की बात करें तो पाँच हज़ार तीन सौ चौदह पोस्ट हैं टोटल, जिसमें अनरिजर्व के लिए दो हज़ार सात सौ इकहत्तर, ओ बी सी के लिए चौदह सौ बारह, एस सी के लिए नौ सौ पचपन, एस टी के लिए छब्बीस, फिजिकली हैंडीकैप के लिए एक सौ पचास। सैलरी की बात करें तो सत्ताईस सौ पैंतालीस रुपये से चौंसठ सौ सत्तर रुपये पर मंथ आपकी सैलरी रहेगी। अब ये मत सोचना आपकी सैलरी इतनी ही रहेगी, आपकी सैलरी बढ़ेगी दोस्तों। सो मोड ऑफ सिलेक्शन की बात करें तो आपका सिलेक्शन जो है मेरिट लिस्ट के बेस पर होगा। कैसे होगा? आपके दसवीं बेस के जो डॉक्यूमेंट होंगे, मार्कशीट होगी, उसके मार्क्स को कैलकुलेट किया जाएगा और जिसके अच्छे मार्क्स होंगे उनको ज़्यादा प्रेफरेंस दी जाएगी। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो दसवीं पास मांगा है, दसवीं पास के साथ इन्होंने जो है कंप्यूटर की नॉलेज मांगी है, लेकिन उन्होंने कंप्यूटर इंस्टीट्यूट का सर्टिफिकेट भी मांगा है, क्योंकि आपको जो बेसिक नॉलेज का सर्टिफिकेट होना चाहिए साठ दिन का। उसके बाद ये एजुकेशन क्वालिफिकेशन है, मैंने आपको बता दिया दसवीं पास होना है किसी भी रिकॉग्नाइज इंस्टीट्यूट से।
और कंप्यूटर नॉलेज जैसे कि एक्सेल हो गया, बेसिक कंप्यूटर कंप्यूटर में पावर पॉइंट हो गया और इस तरीके की चीज़ें, वर्ड हो गया, इस तरीके की चीज़ें आपको आने चाहिए। इन्होंने बस एक चीज़ मांगी है, साठ सिक्सटी डेज़ का आपका जो है आपका सर्टिफिकेट मांगा है कि आपका कोर्स किया होना चाहिए किसी भी I S O certified institute से, जैसे कि एफटेक हो गया, एन आई I T हो गया, कोई भी छोटा मोटा इंस्टीट्यूट, बट वो I S O certified होना चाहिए। सो, दोस्तों आप जानते हैं कि मैं आपके संडे को कॉल्स अटेंड करता हूं, मैं संडे को ही अटेंड करूंगा, बाकी दिन मेरा फ़ोन जो है स्विच ऑफ आएगा, ना ही मैं व्हाट्सएप पर रिप्लाई करूंगा। बस आपको फेसबुक पेज पर मैं रिप्लाई कर सकता हूं, उसका लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया फेसबुक पेज का। तो ऑनलाइन एंड ऑफलाइन ज्ञान नाम से ही मेरा फेसबुक पेज है, वहाँ पे आप मुझे मैसेज कीजिए, मैं उसका रिप्लाई आपको ज़रूर दूंगा। कंप्यूटर नॉलेज में अगर आपका सिक्सटी डेज़ का सर्टिफिकेट नहीं है तो आप मुझे संडे को कॉल कीजिए, मैं आपको बताऊंगा कि आपको क्या करना चाहिए इसके लिए। सो आगे बढ़ता हूं मैं। सो इसमें आपका सिलेक्शन होने के बाद इन्होंने कुछ सिक्योरिटी अमाउंट मांगा है, सिलेक्शन कुछ जो है पच्चीस हज़ार रुपये आप देख सकते हैं। बाकी क्या है, किस कैटेगरी के लिए कितना मांगा है आप ये देख सकते हैं। सिलेक्शन प्रोसेस में आपको बताई दे कि मेरिट लिस्ट बनेगी और मेरिट लिस्ट के बेस पर ही आपका सिलेक्शन होगा। बाकी आप ये डिटेल देख सकते हैं। एक बात और बता दूं कि मान लो आप ग्रेजुएट हैं, इस जॉब के लिए अप्लाई कर रहे हैं, सो आप ये मत सोचना कि आपको ज़्यादा प्रेफरेंस दी जाएगी। इसमें जो है क्राइटेरिया खाली दसवीं पास का रखा हुआ है, तो दसवीं के बेस पर ही सबको सिलेक्ट किया जाएगा, चाहे उसकी एज पैंतीस हो, चालीस हो, कितनी भी हो, चाहे अट्ठारह हो, सबको इक्वली प्रेफरेंस दी जाएगी। उसके बाद ये कुछ और डिटेल्स है, ये आपको पढ़नी है, वीडियो को पॉज करके अच्छे से पढ़ लेना ताकि आपके सारे डाउट जो है क्लियर हो जाए। फिर भी मैंने एक नोटिफिकेशन का लिंक बार बार बोल रहा हूँ, डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वो देखना ना भूलें। और कोई भी परेशानी के लिए मुझे फेसबुक पेज पर मैसेज कर सकते हैं। सो ये ये फॉर्म का लिंक है, इसका लिंक भी मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। कैसे अप्लाई करना है ये मैं बता देता हूँ। लिंक पे क्लिक करते ही आपको पहले रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। रजिस्ट्रेशन पे आप जैसे लिंक पे क्लिक करेंगे तो पेज ओपन होगा ऐसा, लेफ्ट साइड पर रजिस्ट्रेशन का लिंक आएगा, इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद आपके पास ये डिटेल आ जाएगी जिसमें applicant name as per tenth class certificate including spaces, ditto जैसा आपका टेंथ क्लास में नेम है वैसा ही होना चाहिए। So father name as per tenth certificate, so मैं मिसमैच नहीं होना चाहिए, जैसा टेंथ में होगा वैसा ही आपको डालना है। मोबाइल नंबर वही डालना जो हमेशा एक्टिव रहता हो। फिर भी मैं जैसे ही कोई इसकी अपडेट आएगी तो मैं आपको दे दूंगा, उसकी चिंता करने की जरूरत नहीं है। Date of birth, gender, community, whether physically handicap और नोट, तो परसेंटेज ऑफ डिसेबिलिटी, ये सब डालना है। उसके बाद आपका circle in which tenth class passed, board in which tenth class passed, year of passing tenth और year of passing जो है टेंथ सर्टिफिकेट नंबर यहाँ पर होना चाहिए। एक बात बता दूं, ये जो रजिस्ट्रेशन है ये वन टाइम है, क्योंकि यहाँ पे टेंथ के सर्टिफिकेट का नंबर मांग रहे हैं। एक बार रजिस्ट्रेशन कर दिया फिर आप जो है इसमें चेंजेस नहीं कर सकते, इसलिए आपको मैं पहले ही बता दूं कि ढंग से डिटेल फिल करना। रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपको क्या करना है, आपको इस वाले पेज पर आना है, लॉगिन वाले, इस पर दोबारा आके इस पर क्लिक करना, अप्लाई now पे, अप्लाई ऑनलाइन पे। फिर आपके सामने इसकी डिटेल ओपन होगी। अब यहाँ पे आपने रजिस्ट्रेशन कर लिया, आपको एक नंबर मिलेगा, रजिस्ट्रेशन नंबर, वो यहाँ पर डालना है और इसे सबमिट करना है। फिर आपके पास एप्लीकेशन का फॉर्म ओपन हो जाएगा यहाँ पर, फिर उसे फिल करेंगे तो ये अपलोड का ऑप्शन आ जाएगा, कौन कौन से डॉक्यूमेंट अटैच करने हैं वहाँ पे दिख जाएंगे और फिर आप इसका प्रिंट आउट निकलवा लेना। दोस्तों एक बात सजेस्ट करूंगा कि अगर आप चाहते हैं कि मैं इसका फॉर्म भी आपको फिल करके बताऊं तो आप कमेंट बॉक्स में मेंशन कर देना। अगर मेरे पे टाइम रहा तो मैं ज़रूर इसका फॉर्म आपके लिए फिल करके दिखा दूंगा। उसके बाद ये कुछ डिटेल्स हैं, इस तरीके से भरनी है। उसके बाद बात करते हैं, ये कुछ और डिटेल्स हैं, ये भी आप देख लेना, ये आपके मतलब की डिटेल है। सो फी पेमेंट कैसे करनी है तो आप देख लेना। बस आप नोटिफिकेशन का लिंक ज़रूर देख लेना जो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, क्योंकि वो नहीं देखेंगे तो आपकी जो है सारी क्वेरी क्लियर नहीं हो पाएगी। बाकी आप मुझे मैसेज कर सकते हैं फेसबुक पेज पे, मैं वहाँ पर रिप्लाई कर दूंगा। उसके बाद ये जो है ये आपकी कुछ और डिटेल्स है कि डॉक्यूमेंट किस कैटेगरी में अपलोड होने चाहिए, किस साइज़ के अपलोड होने चाहिए, किस किस फाइल फॉर्मेट में अपलोड होने चाहिए, तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर मेंशन्ड है। तो आप देख सकते हैं किस किस डॉक्यूमेंट में कौन कौन सा कौन कौन सा क्राइटेरिया रखा हुआ है, क्या क्या साइज़ रखा हुआ है और कौन कौन सा फॉर्मेट रखा हुआ है, तो आप देख सकते हैं। उसके बाद जैसे कि आगरा हो गया, आगरा में जो पोस्ट ऑफिस लगेगा वो लगेगा आपका, देख सकते हैं आप। तो पोस्ट नेम और ये सारी चीज़ें देख सकते हैं कि किसके लिए कौन सा है। उसके बाद ये नोटिफिकेशन का लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वो आप देख सकते हैं। कोई भी दिक्कत आए तो मुझे कमेंट बॉक्स में या मेरे फेसबुक पेज पे मेंशन कीजिए, मैं उसका रिप्लाई आपको ज़रूर करूंगा। सो धन्यवाद वीडियो को देखने के लिए। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं और वीडियो को शेयर करना ना भूलें ताकि दूसरे लोगों को अपडेट मिलती रहे। सो धन्यवाद दोस्तों वीडियो को देखने के लिए।